6.2 कोशिकाओं का अध्यन प्रारूपिक कोशिका व्यज्यानिकों ने कोशिका की कुछ बुन्यादी समानताओं को ध्यान में रखकर कोशिका का मॉडल बनाया जिसे हम प्रारूपिक कोशिका कहते हैं पादप और जन्तु कोशिका को चित्र नुसार दर्शाया गया है आपको दोनों कोशिकाओं में क्या-क्या समानता है दिखाई दे रही है पादप कोशिका में पाय जाने वाले कोई एक कोशिकांग को ढूंडिये जो कि जन्तु कोशिका में दिखाई नहीं दे रहा है विभिन स्त्रोतों से प्राप्त जानकारी के आधार पर प्रारूपिक चित्र को बनाया जाता है उनमें अब तक की जानकारी के अनुसार, मुख्य अंगो को इस प्रकारदर शाया जाता है कि हमें कोशिका की संरचना का आभास मिलें आजकर कई वेग्ञानिक तो एक कोशिकी जीव को ही प्रारूपिक कोशिका मान कर अध्यन करते हैं इससे उन्हें कोशिका के जीवन्त क्रियाशील रूप का भी आभास मिलता है। चाहे हमें अपने शरीर के अंदर की सभी कोशिकाओं का अध्यन करना हो या अन्नी किसी जीव का, किसी ना किसी प्रारूपिक चित्री की आवशक्ता होती ही है। क्या आप जानते हैं, महज 200 साल में हमने ऐसे सुक्षमदर्शी का निर्माण किया है, जिससे हम किसी कोशिका को दस गुना से लेकर पाच लाग गुना बढ़ा करके देख सकते हैं। और उन पर शोद जारी हैं। वैसे यह आवश्यक नहीं कि एक प्रारूपिक पादप या जन्तु कोशिका में दिखाई गई सभी रचनाएं एक साथ सभी कोशिकाओं में पाई जाएं। कोशिका में उनके कारियों के आधार पर कोशिकांगों की उपस्थिती वो संख्या में विविदता देखने को मिलती है। कोशिकांगों की संख्या को भी प्रारूपिक कोशिका में दर्शाया नहीं जाता है। जैसे किसी पादप कोशिका में यदी 100 क्लोरोप्लास्ट हो तो प्रारुपिक कोशिका में कुछ एक क्लोरोप्लास्ट को ही दर्शाया जाता है। कुछ कोशिकां जरूर समस्त कोशिकाओं में पाये जाते हैं पर सभी नहीं। प्रारुपिक पादप कोशिका में सदेव क्लोरोप्लास्ट दिखाई देंगे, परंतु वास्तों में सभी पादप कोशिकाओं में क्लोरोप्लास्ट उपस्थित हो यह जरूरी नहीं है। इसी प्रकार प्रारुपिक कोशिका में विभिन कोशिकांग के आकार के अनुपात क ध्यान नहीं रखा गया है। यदि हम एक कोशिका का पैमानी के आधार पर प्रारूपिक चित्र बनाएंगे तो उसमें कोशिका एवं उसके कोशिकांगों में संबंध कुछ इस प्रकार का होगा। यदि कोशिका का व्यास 30 मीटर का हो तो लगभक 6 मीटर का केंद्रक, वो जोम जैसे छोटे छोटे अंग लगभक 1 सेंटी मीटर के होंगे। ये अनुपात अलग-अलग कोशिकांगों में भिन्द भिन्न होते हैं। अधा प्रारूपिक कोशिका का चित्र एक व्यवस्था का निरूपन मात्र है।